दोस्तों, आज मैं आपको सिखाऊंगी कि कैसे करते हैं हंस आसन का अभ्यास। हंस आसन को इंग्लिश में स्वान पोज कहते हैं। इस आसन का अभ्यास अगर आप निरंतर करते रहते हैं तो इससे आपको बहुत से लाभ, बहुत से बेनिफिट्स मिलते हैं। सबसे बड़ा बेनिफिट तो ये है कि आप कुछ भी खाते पीते हैं ना, उसको आसानी से पचा सकते हैं। जी हाँ, अगर हंस आसन का अभ्यास निरंतर आप करते रहते हैं तो आपकी डाइजेस्टिव फायर इंप्रूव होती है, जठर अग्नि जो है वो मजबूत होती है, जिससे कि कॉन्स्टिपेशन की समस्या, गैस बनने की समस्या, इनडाइजेशन की समस्या यूं छूमंतर होगी। साथ ही अगर आपको डायबिटीज़ की समस्या है तो भी हंस आसन का अभ्यास करने से आपको बहुत मदद मिलेगी। इस आसन का अभ्यास करने से आपकी पूरी की पूरी एब्डोमिनल मसल्स को हल्की मसाज मिलती है, यानी आपकी पेट की मांसपेशियां मजबूत होती है। साथ ही सारे के सारे आंतरिक अंग यानी इंटरनल ऑर्गन्स, चाहे आपकी large intestine, small intestine, kidneys हो, आपका लिवर हो, आपका स्टमक हो, इन सब का फंक्शन जो है एक्टिवेट होता है, क्योंकि आपकी एल्बो से हल्का सा प्रेशर आपके पेट पर आता है, जो कि आप वीडियो में आगे देखेंगे। और बेनिफिट यहीं तक ख़त्म नहीं होते हैं। इस अभ्यास को करने से आपके शरीर में गज़ब की मजबूती आती है, गज़ब की स्ट्रेंथ और स्टेमिना देखते हैं। आपकी कलाइयाँ मजबूत हो जाएंगी, आपकी एल्बोज मजबूत हो जाएंगी, साथ ही आपके कंधे और पूरे के पूरे बाजुओं में गज़ब की ताकत आप देखेंगे। इस आसन का अभ्यास निरंतर करते रहने से आप मानसिक तनाव से ग्रसित नहीं होते हैं, शारीरिक और मानसिक तनाव कम होता है, आप और भी ज़्यादा फोकस्ड होते हैं, और भी ज़्यादा कंसंट्रेशन आपका इम्प्रूव होता है और और भी ज़्यादा आप अवेयर होते हैं। इसलिए इस आसन का अभ्यास निरंतर करते रहने से आध्यात्मिक लाभ यानी स्पिरिचुअल बेनिफिट्स भी होते हैं। अब बेनिफिट्स तो हमने जान लिए, अब जान लेते हैं इन आसन को किन लोगों को नहीं करना चाहिए, यानी प्रिकॉशंस और कॉन्ट्राइंडिकेशंस की बात कर लेते हैं, सावधानियों की बात कर लेते हैं। ऐसे व्यक्तियों को हंस आसन का अभ्यास बिल्कुल नहीं करना चाहिए जिनकी कलाइयों में किसी तरीके की कोई इंजरी है, हाथों में किसी तरीके की इंजरी है, कंधे में दर्द रहता है, या कि फिर आपकी कोई एब्डोमिनल सर्जरी हुई है या आंतरिक अंगों में किसी भी तरीके की कोई भी सर्जरी हुई है, बिल्कुल भी नहीं करना है। अल्सर की समस्या है, एसिडिटी की समस्या है, हार्ट से रिलेटेड कोई परेशानी है, कार्डियक कंडीशन है, हाई ब्लड प्रेशर, हाइपरटेंशन की समस्या है, पीरियड्स के दौरान महिलाएं ना करें, प्रेगनेंसी के दौरान महिलाएं बिल्कुल भी इन आसनों का अभ्यास ना करें। साथ ही जब आप बहुत थके हों, आपकी तबीयत ठीक ना हो, फीवर हो, कफ हो, कोल्ड हो, फिर भी इस आसन का अभ्यास आपको नहीं करना चाहिए। जब आप पूर्ण रूप से स्वस्थ हों तभी इस आसन का अभ्यास करें।
ये आसन करने में थोड़ा चैलेंजिंग है, मतलब अगर आप बिगनर हैं तो थोड़ा सा आपको मुश्किल हो सकती है, लेकिन घबराइए नहीं। इस प्रैक्टिस को करने के लिए मैं कुछ प्रिपरेशन आपको बताऊंगी, तो उन प्रिपरेशन को आपको करना है, उन सूक्ष्म व्यायामों को आपको करना है। इसके अलावा मैं कुछ प्रॉप्स की मदद से यानी योगा बेल्ट की मदद से आपको इस आसन को और भी आसान करके बताऊंगी कि कैसे करना है। इसीलिए आपको इस आसन की टेक्निक जो है बहुत बारीकी से देखनी पड़ेगी, अच्छी तरीके से समझना पड़ेगा। इसलिए आप वीडियो को अंत तक देखिएगा। चैनल में नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और अगर चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है तो आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। नमस्कार दोस्तों, मैं शहीदा आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel yoga with Shaheeda में। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? तो हंस आसन का अभ्यास करने से पहले हमें कुछ प्रिपरेशन करनी होगी ताकि हमारी कलाइयाँ, कंधे, बाजुओं पर किसी भी तरीके की इंजरी या नसें जो हैं खींचे ना, इसके लिए प्रिपरेशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कुछ वार्म अप करेंगे। तो सबसे पहले हम अपनी कलाइयों की वार्म अप करेंगे, उंगलियों की वार्म अप करेंगे, एल्बोज़ की और शोल्डर्स का वार्म अप करेंगे। सीखेंगे सूक्ष्म व्यायाम का अभ्यास। सबसे पहले अपने हाथ की हथेलियों को ऐसे जोड़ें और फिर उसके बाद ऐसे क्रॉस करके उंगलियों को इस तरीके से ओपन करें, क्लोज करें, ओपन करें, क्लोज करें। दोनों उंगलियों के बीच में जो गैप है ना, इस तरीके से ऐसे फंस जाए। फिर उसके बाद अपने दोनों कलाइयों को ऐसे इनफाइनाइट की शेप में इस तरीके से मूव करेंगे ताकि कलाइयाँ जो है बहुत अच्छी तरीके से वार्म हो जाएं, ऐसे इस तरीके से। अब क्या करें, दोनों हाथ की हथेलियों को ऐसे बॉडी के सामने स्ट्रेच करें और हल्का हल्का कलाइयों को ऊपर की तरफ और नीचे की तरफ, ऊपर की तरफ, नीचे की तरफ। इससे कलाइयों और उंगलियों में जो दर्द रहता है ना, वो भी छू मंतर हो जाता है इस तरीके से। फिर दू-, दूसरे हाथ को भी ऊपर की तरफ, नीचे की तरफ, ऊपर की तरफ, नीचे की तरफ। तो ये सारे की सारी प्रैक्टिसेस 8 से 10 बार अगर आप कर लेते हैं तो इससे कलाइयाँ बहुत अच्छी तरीके से वार्म हो जाती हैं। अब इसके बाद अपनी एल्बोज़ को वार्म करेंगे। दोनों हाथों को बॉडी के सामने ऐसे स्ट्रेच करें और फिर उसके बाद दोनों एल्बोज़ को मोड़ते हुए अपने दोनों हाथ की उंगलियों को ऐसे कंधे के ऊपर रखेंगे, बाहर की तरफ, अंदर की तरफ, बाहर की तरफ, अंदर की तरफ, बाहर की तरफ, अंदर की तरफ। 3 2 एंड 1। अब इसके बाद अपने बाजुओं को, बाजुओं को जो है बाजुओं पर काम करते हैं, एल्बोज की स्ट्रेंथ बढ़ाते हैं। अपने हाथ की ऐसे मुट्ठियाँ बना लें। मुट्ठियाँ बनाने के बाद दोनों एल्बो को अपने रिब केजेस के साइड में रखें इस तरीके से और मुट्ठियाँ बना के रखें। अब सामने आपको पंच करना है इस तरीके से, धीरे धीरे ऐसे ऐसे।
ऐसे ऐसे। तो आप जोर का पंच करें। इमेजिन करें कि आपके सामने एक पंचिंग बैग है जिससे कि आपके बाजू जो है ना, बाजू मजबूत हो, एल्बोज मजबूत हो। सामने देखें, शुरू हो जाएं, ऐसे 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 ऐसे, इस तरीके से, ऐसे ऐसे। तो आप देख रहे हैं हाथ जो है अभी पाम्स जो है छत की तरफ है और मुट्ठियों को बांधा और फिर घुमाते हुए इस तरीके से सामने पंच करेंगे, ऐसे ऐसे। तो इससे एल्बोज में जो टक टक की आवाज़ आती है वो भी नहीं आएगी और साथ ही बाजू जो है मजबूत हो जाएंगे इस तरीके से, ऐसे। अब ये अभ्यास करने के बाद अब अपने शोल्डर्स को एक्टिवेट करते हैं, अपने कंधों को एक्टिवेट करते हैं with the help of shoulder rotation. दोनों हाथों को बॉडी के सामने स्ट्रेच करें और दोनों हथेलियों को अपने कंधे के ऊपर रखें इस तरीके से। और फिर उसके बाद एल्बोज को उठाते हुए सांस लें। दोनों बाइसेप जो है कान के पास है, बहुत दूर मत रखिएगा, ऐसे पास है। और पूरा घुमाते हुए 360 डिग्री एल्बो को जोड़ें, सांस लें, सांस छोड़ें, सांस लें, सांस छोड़ें, सांस लें, सांस छोड़ें। तो ऐसा ten to ten to twelve time इस तरीके से कर लें प्रैक्टिस। जिस तरीके से आपके पास वक्त हो, कम वक्त है तो 5 से 10 बार इस तरीके से मूव कर लें। अब इसके बाद एंटी क्लॉकवाइज नीचे से ऊपर की तरफ सांस लिया, सांस छोड़ा, सांस लिया, सांस छोड़ा। तो इससे चेस्ट मसल्स, ब्रेस्ट मसल्स, पीछे आपकी बैक मसल्स पर भी इफेक्ट आता है और शोल्डर्स पर भी इफेक्ट आता है इस तरीके से। अब अपने हाथों को पूरी तरीके से ढीला छोड़ दें और अपने दो, अपने दाहिने हाथ को अपने दोनों शोल्डर ब्लेड्स के बीच में से लेके जाएं और हल्का सा अपनी एल्बो को सर की तरफ ऐसे पुल करें, ऐसे इस तरीके से। फिर उसके बाद दूसरे हाथ को भी इस तरीके से अंदर की तरफ पुल करें। ज़रा पीछे से देखें, अपने दाहिने हाथ को दोनों शोल्डर ब्लेड के बीच में यहाँ पे रखा और एल्बो को सर की तरफ ऐसे पुल करें, ऐसे ऐसे। तो इससे कंधों के अराउंड जो दर्द होता है, बहुत ही ज़्यादा कड़ापन, स्टिफनेस होता है, वो दूर भागेगा और कंधों में दर्द भी आपको नहीं हुआ करेगा। तो ये सारे अभ्यास करने के बाद अब हम अपनी योगा मैट पर आके अगला अभ्यास करेंगे। अब हम आ जाएंगे टेबल टॉप पोजीशन पे। आराम से वज्रासन में बैठे हुए हैं। फिर उसके बाद दोनों हाथों को इस तरीके से आपने मैट पर रखा है। दोनों घुटनों के बीच में इस तरीके से देखिए, दोनों घुटनों के बीच में आपने अपनी हिप जितना फासला कर रखा है और दोनों पाम्स को मजबूती से मैट पर रखा है। इस वक्त आप ये ध्यान दीजिए कि आपकी रिस्ट, एल्बो और शोल्डर ये एक लाइन में हो इस तरीके से, बहुत आगे मत रख दीजिएगा ऐसे।
और फिर उसके बाद सांस लें, छत की तरफ देखें और सांस छोड़ें, अपनी नेवल रीजन की तरफ देखें, नाभि की तरफ। सांस लें, look up towards the ceiling, exhale, look towards your navel region. Inhale, loosen your abdomen muscles, exhale, navel region in. इस तरीके से सांस लें और सांस को छोड़ दें। तो इसकी प्रैक्टिस कम से कम 10 टू 15 टाइम्स आपको करनी है, जिससे कि आपके शोल्डर्स, आपके नेक, आपकी स्पाइन सब बहुत अच्छी तरीके से वार्म हो जाए और साथ ही एब्डोमिनल मसल्स भी वार्म हो जाएं इस तरीके से। ऐसे आप अपनी एड़ी पर बैठ जाएं और दोनों घुटनों के बीच में आपकी बेली और चेस्ट को ड्रॉप कर दें और फिर उसके बाद अपने माथे को भी ड्रॉप कर दें। हाथों को आगे की तरफ खींचेंगे ऐसे। ये सारी प्रिपरेशन करने के बाद अब चलिए बढ़ते हैं हंस आसन का अभ्यास। स्टेप बाय स्टेप टेक्निक सीखते हैं कैसे करेंगे। तो आराम से ऐसे वज्रासन में बैठे हुए हैं, दोनों घुटनों के बीच में अपनी कमर जितना फासला किया हुआ है। फिर उसके बाद वापस से आपको आ जाना है ऐसे टेबल टॉप पोजीशन पे। टेबल टॉप पोजीशन पे आने के बाद आपको क्या करना है कि आपका जो एल्बो है, एल्बो है ना, चूँकि ये मैंने बताया कि आपकी एब्डोमिनल मसल्स मजबूत होगी, डाइजेस्टिव फायर इंप्रूव होगी, तो आपकी एल्बो का दबाव आपके पेट पर पड़ेगा। तो आपको क्या करना है, पहले मैं दिखला दूं कि आपकी नेवल रीजन जो है यहाँ पे है, बीच में है, तो आपकी एल्बोज को नेवल रीजन के साइड बाय साइड प्लेस करना है, सो that यहाँ पर एक अच्छा दबाव पड़े, है ना, इस जगह पे, इस तरीके से ऐसे जब आप एल्बो रखेंगे तो इस तरीके से दबाव पड़े, यहाँ पर दबाव पड़े। तो आराम से टेबल टॉप पोजीशन पे आ गए हैं। टेबल टॉप पोजीशन पे आने के बाद आपको आपके माथे को रखना है मैट पर, इस तरीके से। माथे को जब मैट पर रख दें तो ध्यान रखें, फिर अपने हथेलियों को घुटने और माथे के बीच में रखें ऐसे, और फिर उसके बाद आपकी एल्बो को इस तरीके से ऐसे टक करें आपकी आ, नेवल रीजन के साइड बाय साइड ऐसे। इस तरीके से टक करने के बाद आप क्या करें, अभी तो आपका सर जो है मैट पर है, फिर धीरे धीरे पैरों को ऐसे सीधा कर दें। पैरों को सीधा करने के बाद फिर अपने सर को उठा दें ऐसे।
फिर पोस्चर को रिलीज कर दें। जब तक आपको कॉन्फिडेंस ना आए सर उठाने का, सर मत उठाइए। अब बहुत से लोगों के लिए ये प्रॉब्लम होगी कि उनका हाथ बाहर की तरफ फिसल जाएगा या कि फिर हाथों में मजबूती नहीं रहेगी। तो आपके पास कोई दुपट्टा हो, टाई हो, बेल्ट हो, ऐसी मेरे पास ये एक योगा स्ट्रैप है इस तरीके की। तो इस योगा स्ट्रैप का इस्तेमाल करके ये आसन बहुत आसान हो जाएगा। अगर आपको इस तरीके की योगा मैट परचेज करनी है तो मैं इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप आसानी से इसको अमेजन से ऑर्डर कर सकते हैं। अब वापस से वही स्टेप फॉलो करेंगे, हाथों को मैट पर रखा, अपने सर को मैट पर रखा, अपने एल्बोज को नाभि के पास ऐसे प्लेस किया, फिर उसके बाद अपने दोनों पैरों को इस तरीके से ऐसे सीधा कर दिया। सीधा करने के बाद जब कॉन्फिडेंस आ जाए, पहले तो सर को मैट पर रखें, जब कॉन्फिडेंस आ जाए तभी हल्का सा आगे की तरफ ऐसे बॉडी को पुश करते हुए सर को उठाएं इस तरीके से, ऐसे बॉडी को जितना सीधा कर सकते हैं ऐसे। फिर उसके बाद हेड को ड्रॉप कर दें और फिर उसके बाद रेस्ट करें अपनी मैट पर। फिर उसके बाद आप शवासन में लेट जाएंगे। आराम से अपने दोनों पैरों को खोलकर दोनों हाथों को बॉडी के साइड में रखिए, रेस्ट कीजिए। ये तो थे कुछ अभ्यास जो मैंने आपको सिखाए। अगर आप चाहते हैं मेरी निगरानी में रह के योग का अभ्यास करना तो आप सभी का स्वागत है मेरी ऑनलाइन योगा क्लासेस में। इन ऑनलाइन योगा क्लासेस को मैं जूम के माध्यम से कंडक्ट करती हूँ सो that देश और दुनिया के किसी भी कोने में आप रहते हो, आसानी से मेरे साथ जुड़ के मेरी निगरानी में हर दिन अलग-अलग तरीके के आसन, प्राणायाम, ध्यान, रिलैक्सेशन की टेक्निक, साथ ही योगिक क्लींजिंग टेक्निक जिससे आप अपने शरीर की अंदर से साफ सफाई कर सके, ये सब आप सीखते हैं। अब इन यो, इन क्लासेस को कौन ज्वाइन कर सकता है? कोई भी इंसान, किसी भी जेंडर का, किसी भी तरीके की बॉडी टाइप हो, बिगनर हो, हर कोई ज्वाइन कर सकता है। अगर आप ऑलरेडी योग का अभ्यास करते हैं फिर भी इन क्लासेस को अगर आप ज्वाइन करते हैं तो आप, आपको आपकी प्रैक्टिस में और भी ज़्यादा प्रगति देखने के लिए मिलती है, प्रोग्रेस देखने के लिए मिलती है। अगर आपको कोई हेल्थ कंडीशन भी है जैसे diabetes, thyroid, hypertension, high blood pressure, PCOD की समस्या, अत्यधिक स्ट्रेस की समस्या, रात में नींद नहीं आने की समस्या, तो ये क्लासेस हाईली बेनिफिशियल हैं क्योंकि ऑलरेडी मेरे जो भी स्टूडेंट्स मेरे साथ जुड़े हुए हैं उनको स्वास्थ्य लाभ तो मिल ही मिल रहा है, साथ ही उनकी लाइफस्टाइल भी बेहतर हो रही है ताकि एग्जिस्टिंग हेल्थ कंडीशन से उभरें और फिर वो आगे हेल्थ कंडीशंस उनको परेशान ना करें।
अब बहुत से लोग ऐसे होंगे जो कि जूम के माध्यम से कनेक्ट नहीं हो पाते क्योंकि उनका शेड्यूल बिजी रहता है, कोई फिक्स टाइम नहीं होता उनके काम का। तो आपके लिए मेरे पास एक सॉल्यूशन है। मैंने कुछ ऐसे कोर्स डेवलप किए हैं, डिज़ाइन किए हैं, जैसे yoga for beginners का कोर्स, प्राणायाम और मेडिटेशन का कोर्स, कि आप इन कोर्स को परचेज करने के बाद दिन में कभी भी जब आपको वक्त मिले इन वीडियोस को प्ले कीजिए, अपने घर के कंफर्ट जोन में रह के शुरुआत कीजिए अपनी योगा जर्नी की। इन वीडियोस को बस आपको प्ले करना है। और ये वीडियोस मैंने बिगनर फ्रेंडली बनाई है, यानी कोई भी इंसान भी इन वीडियोस को देख के आसानी से योग का अभ्यास कर सकता है। जब आप इन कोर्स को कंप्लीट कर लेते हैं ना, तो कोर्स के कंप्लीशन का सर्टिफिकेट भी आपको दिया जाता है। I am sure आप इन क्लासेस और कोर्सेज के बारे में और जानकारी ज़रूर जानना चाह रहे होंगे, तो मेरी वेबसाइट विजिट कर लीजिएगा जो कि है W W W dot yoga with Shaheeda dot com, या कि फिर यहाँ पर मैं एक व्हाट्सएप नंबर शेयर कर रही हूँ। इस नंबर पर एक व्हाट्सएप करने के बाद आपको मेरी टीम के द्वारा सारी की सारी जानकारी आपके मोबाइल पर भेज दी जाती है। तो देर किस बात की, अभी जाइए मेरी वेबसाइट विजिट कीजिए या कि फिर एक व्हाट्सएप कीजिए और शुरू करते हैं। तो देखा आपने, स्टेप बाय स्टेप मैंने आपको सिखाया हंस आसन किस तरीके से करते हैं। I am sure कि अब आप हंस आसन आसानी से कर लेंगे। अगर आपकी कोई क्वेरी हो, कुछ पूछना चाहते हैं तो मुझे नीचे कमेंट करके बताइए। आपको वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके बताइए, या कि फ्यूचर में आप किस टॉपिक पर वीडियो देखना चाहते हैं मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। जाने से पहले चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो के लिंक को कॉपी करके अपने दोस्तों और रिश्तेदारों को फॉरवर्ड कर दीजिएगा, उनको व्हाट्सएप कर दीजिएगा। निरंतर योग का अभ्यास आप खुद भी करें और अपने दोस्तों और रिश्तेदारों, घर वालों को भी खूब मोटिवेट करें। अगली वीडियो में बहुत ही जल्दी मिलूंगी, तब तक आप सभी अपना खूब ख्याल रखिए। नमस्ते।